क्या न्यूरो कॉइन डेड हो चुका है या अभी भी इसके अंदर बाइंग का मौका बन रहा है? क्या टारगेट रह सकता है, कहाँ पे एंट्री बनेगी, बिटकॉइन को लेकर क्या अपडेट है एंड ऑल्ट कॉइन्स को लेकर क्या अपडेट है, जो आपने क्वेश्चन पूछे थे कल वीडियो के कमेंट्स के अंदर, सबके जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। लास्ट तक वीडियो को देखना है, बिना टाइम वेस्ट करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें अगर हम न्यूरो कॉइन के साथ। करंटली आप देख सकते हो न्यूरो कॉइन का मार्केट कैप 600 मिलियन डॉलर्स के आसपास आ चुका है एंड मेरी पर्सनली एक्सपेक्टेशन है कि 500 डॉलर के मार्केट कैप के आसपास अगर आप इसको खरीदते हो तो एक अच्छा रिटर्न वहां से बनाया जा सकता है। अगर हम टेक्निकली वहीं बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोर आवर चार्ट के अकॉर्डिंग अभी जो प्राइस है काफ़ी अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, जहाँ से एक जंप के चांसेस काफ़ी हाई बन रहे हैं। Because आप देख सकते हो लास्ट टाइम मैंने आपको यही एरिया मार्क करके दिया था which is zero point zero zero one two six seven, जहां से मैंने आपको बोला था कि जंप के एक अच्छे चांसेस रहेंगे। एंड करंटली प्राइस आप देख सकते हो ऑलमोस्ट उसी एरिया से जंप ले रहा है, जहां पे अगर आपको बाइंग करनी हो तो दो तरीके हैं। पहला तरीका बहुत सिंपल है कि यहाँ पे ये जो डाउन ट्रेंड फॉर्मेशन हो रखी है, अगर ये ब्रेकआउट होती है that means कि zero point zero zero one five one अगर इसके ऊपर एक फोर कैंडल क्लोजिंग होती है तो यहाँ पे एंट्री बनाई जा सकती है न्यूरो के अंदर, ठीक है। पहला तरीका ये हो गया एंट्री लेने का। दूसरा तरीका ये हो गया न्यूरो के अंदर एंट्री लेने का कि प्राइस अगर zero point zero zero one two six seven इस लेवल के ऊपर आता है तो यहाँ पे न्यूरो कॉइन के अंदर हम एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद तीसरा एरिया जो है बाइंग का न्यूरो कॉइन के अंदर, वो हमें zero point triple zero eight eight seven four का देखने को मिलता है, जहां पे लास्ट टाइम भी हमने बाइंग करी थी और ऑलमोस्ट थ्री एक्स का प्रॉफिट इससे बनाया था। बाकी अगर आप डेली चार्ट के अंदर भी देखते हो तो यहाँ पे भी सिमिलर ये दो लेवल रहेंगे जो अच्छे सपोर्ट इसके लिए अभी बचे हैं। बाकी एक सपोर्ट एरिया और था हमारे पास जो ऑलरेडी यहाँ ब्रेकडाउन हो चुका है, जिसके नीचे प्राइस यहाँ पे ट्रेड होना स्टार्ट हो चुका है, तो उसकी अभी कोई वैल्यू नहीं बची, वो एक रेजिस्टेंस का काम यहाँ पे इस समय पे कर सकता है। तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे, मैंने आपको पहले भी बताया था कि भाई ओवर वैल्यू है, बाय मत करो, फॉल करेगा, वैसे ही फॉल करता हुआ देखा है। तो उम्मीद करता हूं कि आपका बड़ा लॉस यहाँ पे नहीं हुआ होगा। एंड अगर आपने वहां पे बाइंग नहीं करी थी तो अब आप मेरे साथ में यहाँ पे इसको बॉटम लेवल्स के ऊपर बाय कर सकते हो एंड एक अच्छा रिटर्न यहाँ से बना सकते हो। बाकी फंडामेंटली और टोकनॉमिक्स वाइज अगर हम बात करें न्यूरो कॉइन की, तो ऑलरेडी जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि टोकनॉमिक्स अच्छे हैं, ज्यादातर सप्लाई सर्कुलेशन के अंदर आ चुकी है। बाइनेंस के ऊपर लिस्ट हुआ था, हाइप अच्छी है। अभी कुछ और एक्सचेंजेस के ऊपर अगर इसकी लिस्टिंग होती है तो आपको अच्छा परफॉर्म करता हुआ ये मीम कॉइन दिख सकता है। बाकी डेली कैंडल के ऊपर आप यहाँ पे नजर रख सकते हो, अगर डेली कैंडल क्लोजिंग भी इसकी zero point zero zero one five dollar के ऊपर यहाँ पे क्लोज हो जाती है तो भी एक अच्छा मौका यहाँ पे बन सकता है एंट्री लेने के लिए। तो ये था ऑल ओवर न्यूरो कॉइन का अपडेट। नेक्स्ट बात करें बिटकॉइन के बारे में, तो बिटकॉइन के डेली चार्ट के अंदर एक रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। अभी तक के लिए रिटर्न अच्छा रहा है, यहाँ से एक जंप देखने की उम्मीद बन रही है। बट मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे लगता है यहाँ से हो सकता है एक और करेक्शन हमें देखने को मिल जाए। एंड इस बार अगर करेक्शन आता है तो according to four hour chart sixty four thousand five hundred dollar के आसपास का करेक्शन देखने को मिल सकता है, जहां पे जो फियर और ग्रीड है वो अंडर कंट्रोल आएगा, जो लॉन्ग लोग लेके बैठे हैं वो थोड़ा कम होंगे। फिर उसके बाद हमें इलेक्शन से पहले पहले एक रैली देखने को मिलेगी। ये वही एक्सपेक्टेशन है और लास्ट कुछ दिनों से मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
अभी मैं अपनी बात पे यहाँ पे कायम हूँ। तो ऑल ओवर बिटकॉइन के लेके बस यही छोटा सा अपडेट है, ज़्यादा कुछ यहाँ पे बताने के लिए है नहीं। बाकी एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी मैं आपके साथ कल यहाँ पे शेयर कर चुका हूँ क्रिप्टो बैन को लेके और बिटकॉइन के अपडेट को लेके। Now next बात करें आप लोग के क्वेश्चंस के बारे में एंड कुछ ओल्ड कॉइन्स के बारे में। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो था वो था यहाँ पे आप लोगों का बीएनबी कॉइन को लेके, जो कि आप डेली चार्ट के अंदर देख सकते हो एक असेंडिंग ट्रायंगल बनाया हुआ है। अगर यहाँ पे ये सपोर्ट ले लेता है, ठीक है, एंड 605 के लेवल को ऊपर की साइड ब्रेकआउट कर देता है, तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा लॉन्ग ट्रेड या बाय ट्रेड बन सकता है, because multiple time ये जो रेजिस्टेंस है टेस्ट हो चुका है। तो अगर इस बार ब्रेकआउट हुआ तो एक बड़ी रैली देखने को मिल सकती है और 700 डॉलर को भी इस बार बीएनबी कॉइन इजीली यहाँ पे क्रॉस कर सकता है। तो बीएनबी को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर से रख लेना। अगर ब्रेकआउट अच्छे से यहाँ पे आता है या रिटेस्ट अच्छे से यहाँ पे होता है, बुलिश कैंडल फॉर्मेशन होती है, तो एक अच्छा लॉन्ग यहाँ पे या फिर एक अच्छा बाय यहाँ पे बनाया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था ईएनए कॉइन को लेके, जो कि अगेन बुलिश देखने को मिल रहा है, मल्टीपल टाइम यहाँ पे टेस्ट कर रहा है ये भी रेजिस्टेंस को। एज कंपेयर टू बीएनबी थोड़ा कम बुलिश है, तो इसके अंदर एंट्री तभी बनेगी जब 0.4276 इसके ऊपर ये डेली कैंडल क्लोजिंग हमें देता हुआ दिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था गीगा कॉइन को लेके, जो ऑलरेडी काफी पंप कर चुका है, इसके अंदर एंट्री लेनी है तो I think 0.04 ये लेवल जो आप देख रहे हो ये एक अच्छा लेवल है, यहाँ तक अगर प्राइस आएगा तो एंट्री का मौका बनेगा, उससे पहले एंट्री लेना रिस्की रहेगा। नाउ अगला क्वेश्चन है आईएनजी कॉइन को लेके, जो अभी आप देख सकते हो लगातार रिएक्शन ले रहा है ट्रेंड लाइन से। अगर ट्रेंड लाइन को ऊपर की साइड ब्रेकआउट करता है तो एंट्री का मौका बनेगा, उससे पहले एंट्री लेनी है तो 13.61 ये एक अच्छा लेवल है, अगर यहाँ तक का फॉल आया तो हम एंट्री लेने के लिए जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन था कैटी कॉइन को लेके, जो कि आप करंटली देख सकते हो बुरे तरीके से फॉल कर रहा है। इसके अंदर अगर आपको एंट्री लेनी है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो डेली कैंडल क्लोजिंग है वो आपको प्रीवियस जो हाई था हमारा इसके ऊपर क्लोज होती हुई दिखे। बाकी मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूंगा कि कैटी कॉइन के अंदर आप बाइंग की एंट्री लो, because all over कोई यूज केस नहीं है, लगातार आपको फॉल करता हुआ ही ये दिखेगा। जब मार्केट ऊपर जाएगी तो थोड़ा ये पंप करेगा, जब मार्केट नीचे जाएगी तो दुगनी तेजी से आपको ये फॉल करता हुआ दिखेगा। तो जब भी आपको शॉर्ट एंट्री लेना हो उस समय पे आप कैटी कॉइन को पिक कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन था एप्टोस कॉइन को लेकर, जिसके अंदर यहाँ पे मैंने आपको बाइंग बताई थी, अच्छा पंप करा, फिलहाल हमारा जो टारगेट था उसको ये हिट कर चुका है। Now currently मुझे लगता है अगर आपको दोबारा से इसके अंदर बाइंग लेनी है तो 7.51 यहाँ तक आने का वेट कर सकते हो। अगर इस रेंज तक प्राइस आता है तो एक एंट्री का मौका बन सकता है, अदरवाइज not of entry advice. उसके बाद अगला क्वेश्चन था रीफ कॉइन को लेके, जो बहुत बुरे तरीके से यहाँ पे फॉल करा है, एक एक तरह से रख कर दिया लोगों को इसने। अभी के लिए फिलहाल अगर आपको इसके अंदर एंट्री लेनी है तो इसका बॉटम लेवल 0.000555 के आसपास है, यहाँ पे एंट्री बन सकती है। बाकी इसके अंदर बाइंग करना मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूंगा। अगला क्वेश्चन था एसटीएमएक्स को लेके, जो कि आप करंटली देख सकते हो बुरे तरीके से फॉलो कर रहा है। इसका जो बाइंग लेवल है 0.0041 के आसपास देखने को मिलता है। प्राइस यहाँ तक आएगा तो एंट्री के लिए जा सकते हैं, अदरवाइज इस प्रोजेक्ट के अंदर भी एंट्री लेना रिस्की है। Now last question था M A N E K I coin को लेके, मैंने की कॉइन जो हमारा है मीम कॉइन बेसिकली। कल मैंने आपको इसके अंदर अपने टेलीग्राम के ऊपर बाइंग बताई थी एंड उसके बाद से ऑलमोस्ट 5 से 10% ये यहाँ पे पंप कर चुका है। उम्मीद करता हूँ आपने अच्छा पैसा बनाया होगा। अगर नहीं बनाया तो मेक श्योर टेलीग्राम को ज्वाइन कर रखो। अगर नहीं बनाया तो मेक श्योर बायो वाले लिंक से या फिर डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से टेलीग्राम को अभी जाके ज्वाइन कर लो। वहां पे इस टाइप की आपको बहुत सारी फ्री ट्रेड्स मिलती रहेंगी। Now currently अगर इसके प्राइस को हम देखते हैं, डेली चार्ट के अंदर बुलिश है, एक परफेक्ट डिटेल्स यहाँ पे दे रहा है। वहीं अगर हम फोर आवर चार्ट के अंदर देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको ऑल ओवर ये बुलिश देखने को मिलेगा। ये डबल बॉटम काफी अच्छे से फॉर्मेशन हुई थी।
अभी करंटली इसके अंदर एंट्री लेनी है तो हम वेट कर सकते हैं एक रिटेस्ट का। अगर प्राइस इस ट्रेंड लाइन के ऊपर वापस आके एक ग्रीन बुलिश कैंडल फॉर्मेशन देता है तो दोबारा से एंट्री इसके अंदर ले सकते हैं, अदरवाइज अभी एंट्री लेना रिस्की है because already अच्छा पंप ये कर चुका है। तो ये था ऑल ओवर मार्केट का अपडेट, बिटकॉइन का अपडेट, न्यूरो कॉइन का अपडेट। बाकी अगर आपको एक अच्छा एक्सचेंज चाहिए जिसके ऊपर केवाईसी नहीं करनी पड़े, कोई यहाँ पे वेरिफिकेशन वगैरह नहीं करनी पड़े, सिंपल सा आप अकाउंट बनाओ अपना और उसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर दो यूएसडीटी डिपॉजिट करके, तो आप यूज़ कर सकते हो Blofin एक्सचेंज का, जो कि एक Non- Kyc Exchange है। पिछले कुछ दिनों से मैं इसका पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ एंड फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर मुझे कोई प्रॉब्लम यहाँ पे फेस नहीं करनी पड़ी। स्पॉट ट्रेडिंग भी यहाँ पे काफी अच्छे से काम करती है, इंटरफेस भी काफी ईजी है, तो ज़्यादा आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी स्टार्टिंग में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दे रखा है, जाके अभी अकाउंट बना लो। मेरा लिंक यूज करके यहाँ पे अकाउंट बनाता हूँ तो आपको एक्स्ट्रा बोनस भी मिल जाएगा।